नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS WORLD के Audio Podcast तफ्तीश में। आज के तफ्तीश में हम जानेंगे क्यों चमकती है आकाश में बिजली। आम बोलचाल की भाषा में इसे बिजली गिरना भी कहा जाता है। बिहार के विभिन्न हिस्सों में पिछले दिनों बिजली गिरने से सत्रह लोगों की मौत हो गई है। सभी वायुमंडलीय घटनाओं में से बिजली शायद सबसे खतरनाक और रहस्यमय है। भारत में हर साल बिजली गिरने से लगभग 2000 से 2500 लोगों की मौत हो जाती है। आइए समझते हैं बिजली के चमकने का विज्ञान। ये प्राकृतिक रूप से बादल और जमीन के बीच या बादलों के भीतर ही एक बहुत कम अवधि और उच्च वोल्टेज का विद्युत निर्वहन है। सरल शब्दों में ये वातावरण में फ्लैश और ध्वनि तथा कभी-कभी गरज के साथ बिजली का बहुत तेज और बड़े पैमाने पर निर्वहन है। ये एक बादल के ऊपर और नीचे या दो बादलों के बीच या बादलों और जमीन के बीच विद्युत आवेश के अंतर के परिणाम स्वरूप होता है। बादलों के भीतर या उनके बीच उत्पन्न बिजली दृश्यमान और हानि रहित होती है, लेकिन क्लाउड टू ग्राउंड अर्थात बादलों से जमीन पर आने वाली बिजली हानिकारक होती है, क्योंकि उच्च विद्युत वोल्टेज और विद्युत प्रवाह बहुत अधिक आघात उत्पन्न करता है, जिसे इलेक्ट्रोक्यूशन कहा जाता है। आइए जान लेते हैं बादल जो बिजली उत्पन्न करते हैं वो कैसे बनते हैं। बिजली उत्पन्न करने वाले बादल आमतौर पर लगभग 10 से 12 किलोमीटर ऊंचाई पर होते हैं, जिनका आधार पृथ्वी की सतह से लगभग 1 से 2 किलोमीटर ऊपर होता है, जिसके शीर्ष पर तापमान 35 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस तक होता है। जैसे ही जलवाष्प बादल में ऊपर की ओर बढ़ती है, तापमान कम होने के कारण ये पानी में संघनित हो जाता है। इस प्रक्रिया में भारी मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है, जो कि पानी के अणुओं को और ऊपर की ओर धकेलते हैं। जैसे ही वो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान पर जाते हैं, बूंदें छोटे बर्फ के क्रिस्टल में बदल जाती हैं। जैसे जैसे वो ऊपर की ओर बढ़ते हैं, वो द्रव्यमान इकट्ठा करते हैं, जब तक कि वो इतने भारी नहीं हो जाते कि वो नीचे उतरने लगे। इस कारण बर्फ के छोटे क्रिस्टल ऊपर की ओर जाते हैं, जबकि बड़े क्रिस्टल नीचे की ओर। परिणाम स्वरूप होने वाले टकराव से इलेक्ट्रॉन मुक्त होते हैं और ये प्रक्रिया लगातार होती है, जिससे कई गतिशील इलेक्ट्रॉन उत्पन्न हो जाते हैं, जो कि श्रृंखला अभिक्रिया को जन्म देते हैं। इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है जिसमें बादलों की ऊपरी परत धनात्मक रूप से जबकि मध्य परत ऋणात्मक रूप से आवेशित हो जाती है, जिससे कुछ ही समय में इनके बीच लाखों एम्पियर तक की विशाल धारा प्रवाहित होने लगती है। क्या होता है जब बिजली पृथ्वी की सतह से टकराती है? पृथ्वी विद्युत की सुचालक है। विद्युत रूप से तटस्थ होने पर यह बादल की मध्य परत की तुलना में अपेक्षाकृत सकारात्मक रूप से चार्ज होता है।
परिणाम स्वरूप वर्तमान प्रवाह का अनुमानित 20 से 25 प्रतिशत पृथ्वी की ओर आ जाती है। परिणाम स्वरूप जीवन और संपत्ति को नुकसान होता है। बिजली से जमीन पर उठी हुई वस्तुओं जैसे पेड़ या इमारत से टकराने की संभावना अधिक होती है। Lightning कंडक्टर एक उपकरण है जिसका उपयोग इमारतों को बिजली के प्रभाव से बचाने के लिए किया जाता है। भवन के निर्माण के दौरान भवन की दीवारों में भवन से ऊंची धातु की छड़ लगाई जाती है। पृथ्वी पर सबसे अधिक बिजली की गतिविधि वेनेजुएला में माराकाइबो झील के तट पर देखी जाती है। कौन से क्षेत्र हैं जो संवेदनशील हैं? भारत मौसम विज्ञान विभाग जैसी सरकारी एजेंसियों के साथ मिलकर काम करने वाली climate resilient observing system promotion council CROPC द्वारा बिजली गिरने की घटना पर हाल ही में एक वार्षिक बिजली रिपोर्ट 2021 और 22 जारी की, जिसमें एक lightning एटलस भी शामिल है, जो जिला स्तर पर भेद्यता का मानचित्रण करता है। रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बिजली गिरने की सूचना मिली है। इसके बाद छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल का स्थान है। उच्च स्ट्राइक रेट वाले अन्य राज्यों में बिहार, यूपी, कर्नाटक, झारखंड और तमिलनाडु भी शामिल हैं। बिजली गिरने के प्रभाव को कैसे कम किया जा सकता है? भारत में बिजली को प्राकृतिक आपदा के रूप में वर्गीकृत नहीं किया गया है, लेकिन हाल के प्रयासों के परिणाम स्वरूप एक पूर्व चेतावनी प्रणाली की स्थापना हुई है, जो पहले से ही चेतावनी देकर कई लोगों की जान बचा रही है। बिजली गिरने से होने वाली छियानवे प्रतिशत से ज्यादा मौतें ग्रामीण इलाकों में होती हैं। बिजली संरक्षण उपकरण काफी कम लागत वाले हैं, फिर भी ग्रामीण क्षेत्रों में उनका प्रयोग अभी बहुत कम है। राज्यों को हीट एक्शन प्लान की तर्ज पर lightning एक्शन प्लान तैयार करने और लागू करने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। डिटेक्शन और वार्निंग सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए तथा इससे संबंधित शोध पर उत्कृष्टता के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय केंद्र भी स्थापित किए जाने की प्रक्रिया में है। ऐसे ही महत्वपूर्ण खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें और देखते रहिए GS WORLD का Audio Podcast तफ्तीश।